दोस्तों ये जो हमारा चाप्टर है इसके राइटर का नाम है विक्रम सेथ दोस्तों विक्रम सेथ जी को ट्रावल करने का बहुत जादा शौक था उन्होंने एक नॉवल लिखी थी जिसका नाम था हेवन लेक जिसके अंदर दोस्तों चाइना से लेकर इंडिया तक की पूरी जोर्नी को उन्होंने बहुत अच्छे वोड़ में डिस्क्राइब किया है अब दोस्तों ये जो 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 जर्नी इतनी बड़ी जर्नी वो उन्होंने डैरीक्ली नहीं करी बलकि नेपाल कंट्री की थ काटमांडू पहुचे तब उन्होंने काटमांडू में दूस्तों क्या क्या चीज़े देखी उनको कैसा लगा उनके experience के बारे में हम जानने वाले इस चाप्टर को सही तरीके सा समझने के लिए मैंने इसको पूरे तीन पार्ट में दूस्तों डिवाइड कर गया है सबसे पह को पता है कि जो नेपाद है उसमें बुद्धिसम को भी बहुत ज़्यादा फॉलो किया जाता है इसलिए दोस्तों काटमांडू में एक और बहुत अच्छा टेमपल है जिसका नाम है दोस्तों वहां पर बहुत नाथ स्टूपा अब दोस्तों बहां पर उनका experience कैसा रहा व को बताएं तो वो फ्लूट सेलर को देखने के बाद उनको कैसा लगा उस चीज़ को भी बहुत अच्छे से डिस्राइब किया है और ऐसी दोस्तों हमारी यह चाप्टर करने के बाद लास्ट में जो भी बैक एक्सराइज के क्वेस्टिन्स हैं उन सब को भी हम सॉल्व करें इस पोरे चाप्टर को सही तरीके से रीट करने के बाद इसका रिवेशन लेक्टर भी अवेलेबल होगा आप शॉट में इसको रिवाइस भी कर पाएंगे तो चले दोस्तों शुरू करते हैं इस जर्नी को सबसे पहले हम बात करेंगे टेंपल एक्स्पेरियंस के बारे में अगले लेक्षर में इस लेक्षर में इस पाई सब्सक्ट बात पसंद आया होगा तो इसी तरह से इंक्रस्टिंग तरीके से अगर आप सारे और सारे इस तेओरी इस दिर्टिंग न चाहते हैं तो आउनलोड कर ये पिए प्योट अप्यो अपको बहुत कुछ मिलेगा संप thiो पर फिर न एपार ओर सुनिस्टलस बहुट कुछ वुट वीटिं वक्ड़ा तूलोड प्यो circuits पहो कुछ